हेलो दोस्तों तो आज हम लाए हैं आपके लिए एक और नई रेसिपी जो आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। तो उसके लिए हमने टमाटर, प्याज सब ले लिया है और इसे हमने सारा का सारा कट कर लिया है। हरी मिर्च है, टमाटर है, प्याज है और लहसुन है और थोड़े से गरम मसाले जैसे तेज़ पत्ता, लौंग, दालचीनी की लकड़ी और जीरा। अब ले लेंगे हम कुकर। कुकर में हम डालेंगे दो चम्मच बड़े सरसों का तेल। अब इसे हम अच्छे से गर्म होने देंगे। फिर इसके अंदर हम डालेंगे पहले तेज़ पत्ता और जो भी खड़े मसाले हैं गरम उन्हें डालेंगे। उसके बाद हम जीरा डालेंगे इसमें और पाँच छः इसमें डालेंगे हम लाल मिर्च, वो भी तोड़कर। अब इसमें हम लहसुन डालेंगे। और ग्रेट करके हम डालेंगे इसमें एक टुकड़ा अदरक का और इसे हम अच्छी तरह से चलाएँगे पहले। अब इसके अंदर हम डालेंगे हरी मिर्च कटी हुई, आठ दस हरी मिर्च है, आपको जितना तीखा चाहिए आप उस हिसाब से हरी मिर्च ले सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे प्याज कटी हुई। अब इन्हें हम अच्छी तरह से पहले भूंजेंगे। तो इसे हम बराबर चलाते हुए तेज़ आंच पर भी इसे भून सकते हैं। तो देखिए हमारा इतना पक चुका है। अभी हमें इसे और भी पकाना है। अब इसमें हम थोड़ा पीसा मसाला डालेंगे। तो डालेंगे आधे चम्मच के करीब हम धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। सब हमने आधा आधा चम्मच लिया है। अब इन सबको भी हम इसमें डाल के और अच्छी तरह से इसे हम भूंज लेंगे। अब हमने जो टमाटर कट किया था उसे भी हम इसमें डाल देंगे और इसको भी हम अच्छी तरह से भूंज लेंगे। उसके बाद हम इसमें आधे गिलास के करीब पानी डालेंगे।
उसके बाद हम दो तीन सीटी ले लेंगे। अब हमने ले लिया है चिकन। चिकन हमारा है आधा किलो के करीब। इसे हमने अच्छी तरह से धो लिया है। तो देखिए हमारा मसाला भी पक चुका है। अब हम चिकन बनाएँगे तो उसके लिए हम ले लेंगे एक चम्मच भर के सरसों का तेल। उसमें भी डालेंगे हम तेज़पत्ता, दालचीनी की लकड़ी और बड़ी इलायची और फूल। इसके बाद हम इसमें चिकन डालेंगे। चिकन को पहले हम थोड़ा सा भून लेंगे। उसके बाद हम चिकन को एक तरफ़ कर देंगे और जो तेल है उसमें हम डालेंगे एक प्याज कटी हुई। और इसमें भी हम थोड़े से सूखे और पिसे हुए मसाले डालेंगे। जैसे कि हो गया लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और गरम मसाला। और ये डाला हमने कश्मीरी लाल मिर्च और इसे हमने अच्छी तरह से भून लेना है। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच के करीब दही। हमें फ्रेश दही लेनी है। अब हम चिकन को मसाले में भूंज लेंगे। तो देखिए हमारा चिकन भी एकदम अच्छी तरह से भून चुका है। अब हम देखते हैं कुकर का मसाला हमारा पक चुका है। तो देखिए हमारा कुकर का पूरा मसाला पक चुका है। अब इसे हम अच्छी तरह से चला लेंगे पहले। अब इसे हम जो चिकन है उसमें ये मसाले को डाल देंगे। और इसे चलाएँगे। और जो कुकर में मसाला है उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, आधे गिलास के करीब, उसे भी अच्छी तरह से कुकर को धोकर इसमें डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक।
अब इसमें हम थोड़ी देर के लिए हम तेज़ आंच पे इसे पकने देंगे। उसके बाद हम आंच को धीमी कर देंगे। पाँच मिनट तक हम धीमी आंच पे पकाएंगे इसको। तो देखिए हमारा एकदम चिकन बनकर तैयार हो गया है। अब इसे हम सर्विंग बाउल में रखेंगे। अब ऊपर से हम इसमें धनिया से सजा देंगे इसे। तो आपको हमारा ये दो प्याजा चिकन कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताएं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा। तो इसी तरह आप मेरे चैनल पे जाके और अच्छी अच्छी वीडियोस देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।